What is a screenplay? अब ये चीज़ सुनने में तो बहुत आसान लगती है कि what is a screenplay, सबको पता है ScreenPlay क्या होता है, क्योंकि आज के ज़माने में इंटरनेट पे हर वेबसाइट पे आ, कुछ ना कुछ इन्फॉर्म, जो इसकी हर वेबसाइट का मतलब ये नहीं किसी भी वेबसाइट पे चले जाओ, मतलब जो फिल्म की वेबसाइट्स है जैसे नो फिल्म स्कूल है या फिर इंडी हसल, इंडी हसल पे काफ़ी स्क्रीन प्लेस पड़े हुए हैं और ऐसे बहुत सारे ScreenPlay की वेबसाइट्स I M S D B है, स्क्रिप्टोरामा है, जहाँ पे आपको बहुत सारे ScreenPlay मिल जाएंगे। तो सबको नॉर्मली एक जनरल आइडिया है कि ScreenPlay कैसा होता है, कैसा दिखता है। और मैंने भी अपने पुराने वीडियोस में बताया हुआ है कि ScreenPlay कैसा दिखता है और कैसे कुछ ScreenPlay लिख के भी दिखाए हैं और कुछ रीडिंग्स भी करी है मैंने ScreenPlay की। सो उससे आपको एक जनरल आइडिया तो होगा। बट ScreenPlay बेसिकली होता क्या है? ScreenPlay और scripts are the blueprint for the movie. जैसे आप आर्किटेक्चर करने जाते हो, कोई बिल्डिंग बनाने जाते हो, तो उससे पहले आपको एक ब्लूप्रिंट चाहिए होता है। तो वैसे ही जब आप फिल्म बनाने जाते हो तो आपको एक ब्लूप्रिंट चाहिए होता है जिसको हम ScreenPlay कहते हैं। तो basically you can say it's an instruction manual, जो कि सेकंड पॉइंट है। They are like instruction manual for the film crew, for the shoot. तो एक बेसिकली जो ScreenPlay होता है it is devoid of any emotions. जैसा कि मैंने आपको बताया उसमें इमोशनल चीजें नहीं लिखी होती, उसमें वही लिखा होता है जो स्क्रीन पे दिख रहा होता है। इसीलिए उसको इंस्ट्रक्शन मैनुअल भी कहा जाता है। इंस्ट्रक्शन मैनुअल इसलिए कहा जाता है क्योंकि जितने भी एचओडीज होते हैं, जैसे एक एडिटर है, कॉस्ट्यूम डिजाइनर है, डीओपी है, चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर है, डायरेक्टर है, सबके लिए उसमें इंस्ट्रक्शंस होते हैं और जो डिस्क्रिप्शंस होते हैं वो उसी हिसाब से लिखा जाता है कि इन सबको उन डिस्क्रिप्शन से हेल्प हो सके। अगर कॉस्ट्यूम डिजाइनर को पता है कि उसका एक्टर कपड़े कौन से पहनने वाला है, क्या लुक एंड फील है उसका, एक प्रोडक्शन डिजाइनर को पता होना चाहिए कि वो स्क्रिप्ट पढ़ के कि क्या रूम का लुक कैसा होगा, वो पर्टिकुलर लोकेशन कैसी होगी, वो एक जंगल में शूट हो रहा है या फिर कहीं और शूट हो रहा है, बेस्ड ऑन that वो अपनी रिक्वायरमेंट बनाता है। और इसी तरह बाकी एचओडीज को भी हेल्प मिलती है, जो अगेन आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। A screenplay is written in a specific format to distinguish between characters, action lines and dialogue. ScreenPlay एक स्पेसिफिक फॉर्मेट में लिखा होता है और इसके पीछे अपनी एक हिस्ट्री है। बहुत टाइम पहले ScreenPlay ऐसे ही लिखा होता था और शूट कर दिया जाता था, मतलब जैसा भी डायरेक्टर को अच्छा लगता था उस हिसाब से शूट कर दिया जाता था। और उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये आती थी कि उसको अरेंज करना मुश्किल होता था। ये नहीं पता होता था कि दिन में शूट होगा, नाइट में शूट होगा, या फिर वो एक्टर कहाँ से कहाँ मूव करेगा। तो जब डायरेक्टर्स ने एक्चुअली जो प्रोसेस है ये रिवर्स में चला, जब डायरेक्टर्स ने सेट पे आके प्रॉब्लम्स महसूस करनी शुरू करी कि उनको ब्लॉकिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है या आर्ट डायरेक्टर्स को प्रोडक्शन डिजाइन में प्रॉब्लम हो रहा है, कि किस तरह प्रोडक्शन डिजाइन होगा। अब अगर ScreenPlay में चीज़ें नहीं होंगी, कैरेक्टर्स के डिस्क्रिप्शंस नहीं होंगे, कैरेक्टर के डायलॉग सही से नहीं लिखे होंगे, एक्शन लाइंस नहीं होंगी, तो सामने वाले को पता कैसे चलेगा कि उसको करना क्या है। सो बेसिकली इंस्ट्रक्शन मैनुअल की तरह आप सारी चीज़ें उसमें लिखते हो, एक फॉर्मेट में लिखते हो। तो एक फॉर्मेट ओवर द टाइम ऐसा डेवलप किया गया जिसमें डायरेक्टर्स को ब्लॉकिंग करना भी आसान हो, बाकी जो एचओडीज हैं उनको जो भी चीज़ें चाहिए वो ढूंढने में उसमें प्रॉब्लम ना हो, वो अपनी अपनी रिक्वायरमेंट जो है उस स्क्रीन पे से निकाल सके। सो, इसलिए एक फॉर्मेट डेवलप किया गया है जिसमें जो आप देखते हो स्लग लाइन होता है जिसमें इंट, फिर लोकेशन, फिर टाइम लिखा जाता है, फिर उसका डिस्क्रिप्शन होता है जिसमें आप क्या लोकेशन को इंट्रोड्यूस करते हो, फिर कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस करते हो, फिर बताते हो कि किस तरह का मोशन कर रहे हैं, अगर वो कहीं मूव कर रहे हैं तो कहाँ से कहाँ तक मूव कर रहे हैं और किस तरह से चीज़ों को कर रहे हैं।
उसमें जो साउंड इस्तेमाल होती है वो साउंड डिजाइनर्स को हेल्प मिलती है उससे, वो साउंड जो स्पेसिफिक सुनाई दे रही है उसके बारे में मेंशन होता है, एडिटिंग के कट्स मेंशन होते हैं, ये कट टू है, जंप कट है, वो सारी चीज़ें मेंशन होती हैं। अगेन जैसा कि मैंने बताया कि जो ScreenPlay लिखा जाता है वो एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल होता है जो आपको हेल्प करता है जब आप अपनी फिल्म बनाते हो, आपके क्रू को हेल्प करता है ये समझने में कि वो सही डायरेक्शन में जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। Let's move on to next video.